आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, Physics और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello student, welcome to Doubtnut. दोस्तों आज का हमारा जो क्वेश्चन है वो है एरर डिटेक्शन से। तो चलिए सबसे हम अपने सेंटेंस को रीड करते हैं और पता करते हैं क्या किसी प्रकार का कोई एरर है। तो सेंटेंस कह रहा है in a fit of temper, गुस्से में ही tore up a sweet letter. उसने क्या कर दिया, एक बहुत ही स्वीट सा मतलब अच्छा या प्यारा सा पत्र था जिसे उसने टोर अप कर दिया, मीन्स फाड़ दिया। Which his wife had written to him, जो कि उसकी बीबी ने उसे लिखा था। अब देखो दोस्तों, अगर मैं ऑप्शन बी की बात करूं, उसमें एक वर्ड लिखा हुआ अ स्वीट लेटर। अगर हम इस कंडीशन को डिस्कस करें तो यहां पर आर्टिकल की एक छोटी सी एरर है। देखिए कैसे है, पहले इस सेंटेंस में लेटर का यूज हुआ है जिसके लिए उसने आर्टिकल ए का यूज किया है। अब वो लेटर कौन सा है, वो लेटर एक स्पेसिफिक है। क्यों स्पेसिफिक है? क्योंकि उसकी बीबी ने लिखा है, which is his wife had written. इसका मतलब अब ये जो लेटर है दोस्तों वो अननोन नहीं रहा, अब वो नोन हो चुका है। अननोन नहीं रह गया, अब वो क्या हो चुका है, नोन हो चुका है। क्यों? क्योंकि वो लेटर इसकी वाइफ ने लिखा है। तो इसका मतलब वो लेटर अब नोन हो चुका है, वो लेटर अब स्पेसिफिक हो चुका है, एक स्पेसिफिक लेटर है। और इसी इन दोनों चीजों को इंडिकेट करने के लिए हम किसका यूज करते हैं, तो दोस्तों इन दोनों चीजों को हम इंडिकेट करने के लिए इनडेफिनिट आर्टिकल the का यूज करते हैं। तो एरर क्या हो गया, तो दोस्तों एरर ये हो गया कि यहां पर हम ए को रिप्लेस करके किसका यूज करेंगे, आर्टिकल the का यूज करेंगे। तो जो हमारा करेक्ट स्टेटमेंट बनेगा वो क्या बनेगा, वो बनेगा दोस्तों द स्वीट लेटर। और यही इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। तो दोस्तों इस तरीके से अगर हमें एरर बताना हो तो ये पार्ट कहां पर है, ये पार्ट ऑप्शन बी में मेंशन किया हुआ है, and that's why the error is option B. And I hope so दोस्तों कि आपको ये आंसर और बाकी सारे पॉइंट जो हमने यहाँ पे डिस्कस किए वो आपको क्लियर हो गए होंगे। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।